ग्यानवापी के तहखाने में A.S.I.E का सर्वे जारी है लेकिन उस तहखाने का असली मालिकाना हक रखने वाला ब्यास परिवार हमारे साथ है जिते निरनाद ब्यास जो है ये बच्पन में वहां रहे हैं और आज भी पुलिस की मौजूदगी में आते जाते रहते हैं परमक के आठकित मुर्ती है उसमें तुसूल भी बना हुआ है और कमल के आकरती भी है और उसमें खंभे जो है पुराने ढंके ही लगे हुए है जैसे मंदीर में रहते थे ये सब चीजे उसके अंदर अभी है मौजूद जो है और पूजय के हमारे जो इस्टनान करा जाता देवी देवताओं को भी कलास वहां रखे जाते थे आज भी तूट फूट के वहीं पड़े हुए है जो घड़िया है ये सब चीजे है पूजा की इस्थार की वहां रखी जाती है राडार तकनिक से एक वहां पर मिटी का धेर सा है राडार तकनिक लगा के उसे चेक किया जा रहा है तो ऐसा माना जा रहा है कि बहुत सारे पिंड बहुत सारी मुर्तियां भी दभी हुई है बिल्कुल दभी हुई है बहुत से निकलेंगे अभी वहां पर वहां पर और भी खुदाई होगी है जो भी हो राडार से तो वह बहुत से वहां पर आउसेस निकलेंगा पूजा हर साल होती है तो उसके पूरा ढर्व का और यह हमारे पुरुवत लोग लड़ भी चुके यह देवाल उठा देते थे अंगरेजी समय में तो कुछवाल वहां से आता था हमारे बाबा जी बताते थे कि यह फिर रात में आका कुटवाल जो उसको गिरावा आता था कि सुवेरे बलबा हो जाका इसको गिराओ तो रात भर में उसको गिराया जाता था यह सब हमारे पुरूजुने बताते थे हम लोगों को जी उसी का मलवा धेर है पीछे और उसके नीचे बहुत से अवसेस मूर होगोगा जो है बिलकुल है और बता रहे हैं बाहर बहुत सी जो है वहां नहीं रखपा हो थी यह जंत राति कि ज्ञान्वापी सर्वे में तहकाना जो है वो सबसे महत्व पुंद निबेघे मंदीर घृष मी दिवार की तरफ तो संगार गुरी का मंदीर है सबसे निकलेंगे कि मंदीर तो सिंगार गुरी कव यंद वाम पर मunde तो तो निकल निकल पूरा निसान बना हुआ पीछे के लिए बड़े बड़े फाटक थे पहले जो है वहां पर पीछे से आप देखेगा तो सब दिखाई देगा पूरा जो है अब उसका फोटो लेकर देखिए जो सर्वे चल रहा है आपको लग रहा है कि जो चीजे आपने देखा है जो चीजे मैसूस किया है वो धीरे धीर असपस्ट हो जाए जीतेंद्रनात ब्यास जो ब्यास परिवार के सदस्य हैं और साथी साथ अपने पूरे अनुभों को बता रहा है कि तहखाने का रहस्य क्या है कैमराबन प्रेम सिं क्या है